विश्व परिदृश्य, लेखक डॉक्टर अरुणोदय वाजपेयी। भारत का परमाणु सिद्धांत। प्रतिवर्ष की भांति अगस्त 2020 में भी 6 तथा 9 अगस्त 1945 को क्रमशः जापान के शहरों हिरोशिमा व नागासाकी में अमेरिका द्वारा गिराए गए परमाणु हथियारों को याद किया गया तथा इन हथियारों की विध्वंसक क्षमता को रेखांकित किया गया है। भारत भी परमाणु हथियारों के सैनिक उपयोग का विरोधी है, लेकिन परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग का पक्षधर है। अतः भारत ने 1950 के दशक से ही परमाणु तकनीकी का विकास करने का कार्यक्रम चलाया है। भारत ने विद्युत उत्पादन के लिए अमेरिका, रूस, फ्रांस आदि देशों के साथ मिलकर परमाणु संयंत्रों की स्थापना की है। भारत परमाणु बिजली के उत्पादन पर ज़ोर दे रहा है, क्योंकि परमाणु बिजली पर्यावरण प्रदूषण की दृष्टि से सुरक्षित है। इस कड़ी में सबसे पहला परमाणु संयंत्र उन्नीस सौ उनसठ में अमेरिका की तकनीकी सहायता से लगाया गया था। भारत में विद्युत उत्पादन, चिकित्सा आदि क्षेत्रों में परमाणु शक्ति का उपयोग हो रहा है। वर्तमान में भारत में 22 आणविक संयंत्र कार्यरत हैं, जिनकी विद्युत उत्पादन क्षमता 6780 मेगावाट है, जो देश के कुल विद्युत उत्पादन का केवल तीन दशमलव दो प्रतिशत है। इसके साथ ही वर्तमान में 11 नए परमाणु संयंत्रों का निर्माण हो रहा है, जिनकी अतिरिक्त विद्युत उत्पादन क्षमता 8100 मेगावाट होगी। भारत ने वर्ष 2032 तक तिरसठ हज़ार मेगावाट परमाणु विद्युत उत्पादन का लक्ष्य रखा है। भारत ने परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग की दृष्टि से आवश्यक क्षमता अर्जित कर ली है, लेकिन यूरेनियम के घरेलू स्रोतों की कमी तथा परमाणु ईंधन की उन्नत पुनर्संस्करण तकनीकी रिप्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी के अभाव में भारत का परमाणु कार्यक्रम बाधित होता रहा है। भारत का पहला परमाणु परीक्षण तथा वैश्विक अलगाव। भारत ने अपनी परमाणु क्षमता को विकसित करने के लिए दो परमाणु परीक्षण भी किए हैं। इन्हीं परीक्षणों के साथ ही भारत के समक्ष परमाणु नीति की नई चुनौतियाँ भी खड़ी हो गईं। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण 18 मई 1974 को राजस्थान के जैसलमेर ज़िले के पोखरन नामक स्थान पर किया था। इसका कूट नाम स्माइलिंग बुद्धा रखा गया था। भारत इस परीक्षण को शांतिपूर्ण आणविक परीक्षण मानता है। उल्लेखनीय है कि परमाणु तकनीकी दोहरे प्रयोग वाली तकनीकी डुअल यूज़ टेक्नोलॉजी है, क्योंकि एक ही तकनीकी का प्रयोग शांतिपूर्ण कार्यों तथा हथियार बनाने दोनों के लिए किया जा सकता है। अंतर केवल इतना है कि विद्युत उत्पादन में प्रयुक्त होने वाले यूरेनियम की परिशुद्धता तीन से पाँच प्रतिशत होती है, जबकि परमाणु हथियारों में प्रयुक्त होने वाले यूरेनियम की परिशुद्धता 20 प्रतिशत या इससे अधिक होती है।
अतः अमरीका व अन्य देश भारत के उक्त परीक्षण को शांतिपूर्ण परीक्षण मानने के लिए तैयार नहीं थे। परिणाम स्वरूप इस परीक्षण के उपरांत अमरीका तथा अन्य देशों ने भारत के विरुद्ध परमाणु तकनीक व ईंधन देने पर प्रतिबंध लगा दिए थे। इस परीक्षण के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप विश्व के परमाणु ईंधन संपन्न देशों द्वारा 1974 में ही परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह अर्थात न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप की स्थापना की गई। निर्धारित नियमों के अनुसार परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह के सदस्य देश केवल उसी देश को शांतिपूर्ण प्रयोग के लिए परमाणु ईंधन व तकनीकी उपलब्ध कराते हैं, जिसने 1968 की परमाणु अप्रसार संधि नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पर हस्ताक्षर कर दिए हों तथा अपने परमाणु संयंत्रों को अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की निगरानी में संचालित करने हेतु सहमति व्यक्त की हो। भारत अपनी विशेष सुरक्षा चुनौतियों के कारण परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह की उक्त शर्तों को मनाने के लिए तैयार नहीं था। अतः भारत के लिए अन्य देशों से परमाणु ईंधन व तकनीकी मिलने के रास्ते बंद हो गए। इसके बाद विश्व स्तर पर परमाणु क्षेत्र में भारत का अलगाव आरंभ हो गया था। भारत ने अपना दूसरा परमाणु परीक्षण भी 13 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को पोखरण में ही किया है। इसी के साथ भारत को अघोषित रूप से परमाणु हथियारों की क्षमता भी प्राप्त हो गई है। इस परमाणु परीक्षण के बाद भी अमरीका ने भारत के विरुद्ध प्रतिबंधों की घोषणा की थी, लेकिन भारत की स्थिति से संतुष्ट होकर अमरीका ने 2001 में ये प्रतिबंध हटा लिए थे। शस्त्र नियंत्रण बनाम परमाणु निशस्त्रीकरण। शस्त्र नियंत्रण तथा परमाणु निशस्त्रीकरण दो अलग अलग धारणाएँ हैं। अंतर ये है कि जहाँ शस्त्र नियंत्रण के अंतर्गत परमाणु हथियारों के आगे विकास पर रोक लगाई जाती है, वहीं निशस्त्रीकरण में एक श्रेणी के सभी हथियारों को समाप्त किया जाता है। उन्नीस सौ अड़सठ की परमाणु अप्रसार संधि परमाणु शस्त्र नियंत्रण का उदाहरण है। इसके विपरीत उन्नीस सौ सतासी में अमरीका व रूस के बीच संपन्न हुई आईएनएफ संधि परमाणु निशस्त्रीकरण का उदाहरण है, क्योंकि इसके अंतर्गत दोनों देशों द्वारा मध्यम श्रेणी के सभी परमाणु हथियारों को समाप्त किया गया है। भारत परमाणु हथियारों को विश्व शांति व सुरक्षा के लिए घातक मानता है, अतः भारत ने सदैव परमाणु शस्त्रों का विरोध किया है। भारत परमाणु निशस्त्रीकरण का समर्थक है। इसका तात्पर्य ये है कि सभी परमाणु हथियारों को पूरी तरह समाप्त किया जाए। उल्लेखनीय है कि भारत परमाणु शस्त्र नियंत्रण का समर्थन नहीं करता है।
भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने 1988 में संयुक्त राष्ट्र के विश्व निशस्त्रीकरण सम्मेलन में परमाणु निशस्त्रीकरण का तीन चरणों वाला प्रस्ताव प्रस्तुत किया था। इसके अतिरिक्त भारत ने परमाणु हथियारों के विरुद्ध सभी वैश्विक प्रयासों का समर्थन व सहयोग किया है। लेकिन परमाणु शक्ति संपन्न देश अपने परमाणु हथियारों को समाप्त करने की बजाय इस बात के लिए प्रयासरत हैं कि दूसरे देश परमाणु हथियार प्राप्त न कर सकें। भारत परमाणु शक्ति संपन्न देशों की इस भेदभावकारी नीति का विरोध करता है। महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत निशस्त्रीकरण का समर्थक है। फिर भी भारत ने अपनी सुरक्षा की दृष्टि से परमाणु हथियार अर्जित करने का विकल्प खुला रखा है। विकल्प खुले रखने का मतलब ये है कि भारत अपनी आवश्यकता के अनुसार परमाणु हथियार बना सकता है। इस विकल्प को खोले रखने का प्रमुख कारण ये है कि भारत का पड़ोसी देश चीन घोषित रूप से परमाणु हथियार संपन्न देश है, जबकि उसकी सहायता से पाकिस्तान ने भी परमाणु हथियार व मिसाइलों का निर्माण कर लिया है। पृष्ठ अट्ठावन। इन दोनों ही पड़ोसी देशों के साथ भारत के कई युद्ध हो चुके हैं तथा तनावपूर्ण संबंध बने रहते हैं। अतः भारत को अपनी सुरक्षा के लिए परमाणु हथियारों का विकल्प खुला रखना आवश्यक है। भारत अमरीका शांतिपूर्ण परमाणु सहयोग समझौता 2008 भारत के अलगाव की समाप्ति। उत्तर शीत युद्ध काल में भारत तथा अमरीका के बीच सामरिक सहयोग में उल्लेखनीय प्रगति हुई है। दोनों देशों ने भारत अमरीका शांतिपूर्ण परमाणु सहयोग समझौते पर 2008 में हस्ताक्षर किए। ये समझौता दोनों देशों के सामरिक संबंधों में मील का पत्थर है। इस समझौते के अंतर्गत भारत परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर किए बिना ही अमरीका से परमाणु तकनीक व ईंधन प्राप्त कर सकेगा। ये समझौता भारत के परमाणु कार्यक्रम के बारे में अमरीका तथा पश्चिमी देशों के बदले हुए रुख का सबसे बड़ा प्रमाण है। पुनः उल्लेखनीय है कि अमरीका व अन्य देशों ने भारत के 1974 के परमाणु परीक्षण के बाद दूसरे देशों से परमाणु तकनीक व ईंधन देने पर रोक लगा रखी थी। समझौते के बाद भारत को परमाणु अप्रसार संधि में हस्ताक्षर किए बिना अमरीका के प्रयासों से परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह तथा अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी से परमाणु ईंधन व तकनीकी के आदान प्रदान की छूट यानी वेवर प्राप्त हुई। इस छूट के बाद ही इस समझौते को कार्यरूप देने का मार्ग प्रशस्त हुआ। इस समझौते का भारत के लिए ऐतिहासिक महत्व इस बात में है कि परमाणु क्षेत्र में चौंतीस वर्षों से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चल रहा भारत का बहिष्कार समाप्त हो गया। बाद में भारत ने अन्य देशों जैसे रूस, फ्रांस, कजाकिस्तान, जापान, ऑस्ट्रेलिया आदि देशों के साथ भी ऐसे समझौते किए हैं, जिनसे भारत के परमाणु कार्यक्रम के तीव्र विकास के लिए तकनीकी व ईंधन प्राप्त हो सकेगा।
यद्यपि अमरीका के साथ इस समझौते के क्रियान्वयन में कतिपय तकनीकी दिक्कतें आ रही हैं, इन दिक्कतों में भारत में परमाणु संयंत्र लगाने वाली अमरीकी कंपनियों द्वारा दुर्घटना की स्थिति में क्षतिपूर्ति व ज़िम्मेदारी का मुद्दा प्रमुख है, लेकिन दोनों देशों द्वारा इन दिक्कतों को दूर करने के प्रयास किए जा रहे हैं। भारत परमाणु अप्रसार संधि 1968 पर हस्ताक्षर क्यों नहीं कर रहा है? परमाणु अप्रसार संधि संयुक्त राष्ट्र के तत्वावधान में 1968 में बनी थी तथा 1970 में लागू की गई थी। इस संधि के द्वारा दुनिया के सभी देशों को दो वर्गों में बांट दिया गया। पाँच परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र तथा अन्य सभी गैर परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र। इस संधि की शर्तों के अनुसार गैर परमाणु शक्ति संपन्न देश भविष्य में परमाणु हथियारों का निर्माण अथवा आयात नहीं कर सकते हैं। इन देशों को ये अधिकार दिया गया था कि संधि पर हस्ताक्षर करने के बाद वे अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की देखरेख में परमाणु ऊर्जा का केवल शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए प्रयोग अवश्य कर सकते हैं, लेकिन इस संधि द्वारा परमाणु हथियार संपन्न राष्ट्रों द्वारा परमाणु हथियारों के उत्पादन या भंडारण पर कोई रोक नहीं लगाई गई। भारी दबाव के बाद भी भारत ने निम्न कारणों से इस संधि पर हस्ताक्षर नहीं किए। एक, ये संधि भेदभावकारी व पक्षपातपूर्ण है क्योंकि ये परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों पर हथियार रखने व उत्पादन पर रोक नहीं लगाती, जबकि ये गैर परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों पर परमाणु हथियारों के उत्पादन या अर्जन पर रोक लगाती है। दो, भारत के अनुसार विश्व शांति के लिए सभी परमाणु हथियारों को समाप्त किया जाना अथवा सार्वभौमिक परमाणु निशस्त्रीकरण आवश्यक है, लेकिन ये संधि परमाणु हथियारों को समाप्त करने की बजाय उनके विकास पर रोक लगाती है। संधि के बाद भी पाँच बड़े देशों में परमाणु हथियारों का अस्तित्व बना रहेगा। तीन, चीन तथा पाकिस्तान के परमाणु खतरे को देखते हुए भारत अपनी सुरक्षा के लिए परमाणु हथियारों का विकल्प बंद नहीं करना चाहता है। इस संधि पर हस्ताक्षर करने को उपरांत भारत का ये विकल्प बंद हो जाएगा। भारत का परमाणु सिद्धांत। आधिकारिक तौर पर भारत सरकार ने किसी परमाणु सिद्धांत की घोषणा नहीं की है, लेकिन भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड ने भारत का एक सुरक्षा सिद्धांत तैयार किया है। इस सिद्धांत की घोषणा 17 अगस्त 1999 को की गई थी। फिर भी भारत में अधिकांश समीक्षक इस सिद्धांत की मौलिक बातों से सहमत हैं। इस सिद्धांत में भारत द्वारा न्यूनतम आणविक क्षमता अर्जित करने के औचित्य पर बल दिया गया है।
सार्वभौमिक निशस्त्रीकरण के अभाव में तथा चीन व पाकिस्तान के परमाणु खतरे को ध्यान में रखते हुए आत्मरक्षा के लिए भारत को एक प्रभावी एवं विश्वसनीय परमाणु क्षमता की आवश्यकता है, जिसमें पलटकर जवाबी कार्रवाई करने की भी क्षमता हो। इसके लिए भारत की आणविक क्षमता में विश्वसनीयता, जीवित बचे रहने की क्षमता, प्रभावशीलता तथा सुरक्षा की आवश्यकता है। अतः भारत एक विश्वसनीय तथा न्यूनतम आणविक निरोधक क्षमता, मिनिमम न्यूक्लियर डेटरेंस को प्राप्त करेगा। चूँकि भारत की नीति जवाब में आणविक हथियारों के प्रयोग की नीति है, अतः आक्रमण के बाद भी आणविक हथियारों के बचे रहने की क्षमता अत्यंत आवश्यक है। जब भी भारत के विरुद्ध कोई आणविक आक्रमण किया जाएगा तो जवाब में भारत ऐसी आणविक कार्रवाई करेगा जो नुकसान की दृष्टि से आक्रमणकारी देश को असहनीय होगी। भारत के परमाणु हथियारों का मुख्य उद्देश्य दूसरे देशों को धमकाने।